हेलो ट्रेडर्स, मेरा नाम है शुभम और स्वागत करूंगा आप सभी का हमारे चैनल shubhkadam में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम यहाँ पर WEEKLY ANALYSIS करने वाले हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी की। और अगर आप ये वीडियो एंड तक देखोगे तो आपको यहाँ पर से पता चलेगा कि निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों भी अपने बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस पे आ चुके हैं और वो रेजिस्टेंस कौन सा है वो आपको इस वीडियो से पता चलेगा। और उस रेजिस्टेंस को यहाँ पर हम थोड़ा सा ध्यान में रख के हम किस तरीके से मंडे को निफ्टी बैंक निफ्टी में ट्रेड कर सकते हैं, आपको यहाँ पर से पूरा आइडिया आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर हम analysis को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर निफ्टी का WEEKLY CHART लगा हुआ है और हमें यहाँ पर पूरा स्ट्रक्चर समझना है कि अभी यहाँ पर निफ्टी कौन सा स्ट्रक्चर बना रहा है। तो ये जो analysis मैं आपको अभी बताने वाला हूँ ये पूरी analysis प्रीवियस वीडियोस में शेयर की गई थी और जो भी हमारे रेगुलर व्यूअर्स हैं उनको ये पता होगा। ठीक है, तो सिंपल सा हमने यहाँ पर बात की थी कि निफ्टी जो है फाइव वेव इंपल्स मूव में यहाँ पर मूव कर रहा था। तो सिंपल सा अगर हम उस वाले इंपल्स मूव को ड्रॉ करेंगे, ये first wave, second wave, then third wave, fourth wave और ये फिफ्थ वेव। ठीक है ना, तो यहाँ पर फिफ्थ वेव के बाद में थ्री वेव करेक्शन होता है। तो अगर हम यहाँ पर थ्री वेव करेक्शन भी ड्रॉ करेंगे, ये हमारी ए वेव, उसके बाद में बी एंड उसके बाद में सी। ठीक है, तो ये analysis यहाँ पर हमने करके रखी थी। प्लस हमने यहाँ पर सी पॉइंट किस तरीके से फाइंड किया था, जो भी रेगुलर व्यूअर्स है उनको पता है। प्रीवियस जो इंपल्स मूव यहाँ पर लगी थी उसे हमें यहाँ पर फिबोनाची रिट्रेसमेंट के साथ में मार्क करना है। और आप क्लियरली देख सकते हो यहाँ पर प्राइस कहाँ पर सपोर्ट ले रही थी 0.618 पर। और प्लस थोड़ा सा ये मार्किंग सभी यहाँ पर से हटा देता हूँ। और अगर हम यहाँ पर से ये मार्किंग हटा देंगे तो हमने ये सबसे पहले ये फिबोनाची ड्रॉ करी थी और उसके बाद में हम इस वाले फिबोनाची एक्सटेंशन का यूज किया था और प्रीवियस जो यहाँ पर इंपल्स मूव था यहाँ पर इस तरीके से लगाया था। आप यहाँ पर देख सकते हो कि 1.272 और 0.618 ये दो रेशो यहाँ पर कोइंसाइड कर रहे थे। आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर एक important price cluster, sorry Fibonacci cluster बना रहे थे और उसी की वजह से हमने यहाँ पर बोला था कि प्राइस बहुत ही अच्छा सपोर्ट ले सकता है और इस तरीके से यहाँ पर सी पॉइंट को हमने फाइंड किया था और यहाँ पर से बहुत ही अच्छा बुलिश मोमेंटम आ सकता है, ये हमने बात की थी। ठीक है, अभी यहाँ पर से आगे की analysis क्या हो सकती है, अगर आप यहाँ पर क्लियरली देखोगे तो यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा फॉल आया, फॉल के बाद में यहाँ पर रिट्रेसमेंट आया, उसके बाद में और एक फॉल आया और उसके बाद में ये एक रिट्रेसमेंट हो सकता है या फिर ये एक रिवर्सल हो सकता है। ये हमें यहाँ पर से कैसे पता चलेगा? इलियट वेव थ्योरी तो हमें यहाँ पर से बोलता है कि यहाँ पर से प्राइस को ऊपर जाना चाहिए, पर प्राइस छोटे टाइम फ्रेम में एक ही डायरेक्शन में कभी भी नहीं मूव करती। जब भी अगर प्राइस को यहाँ पर से ऊपर जाना है तो प्राइस क्या करेगी, एक इंपल्स मूव लगाएगी, छोटा सा करेक्शन लेगी, इंपल्स मूव लगाएगी, छोटा सा करेक्शन लेगी और इस तरीके से ऊपर बढ़ने का ट्राई करेंगी। तो इसी वजह से प्राइस अभी यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस पे आ चुका है। अभी वो रेजिस्टेंस कौन सा है, तो सिंपल मैं क्या करूंगा, यहाँ पर फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लूंगा और प्रीवियस जो स्विंग लो है आप यहाँ पर देख सकते हो, ये जो सी स्विंग था उसको यहाँ पर इस तरीके से लगाऊंगा। तो प्राइस आप देख सकते हो कि एग्जैक्टली कहां पर आ चुकी है, एग्जैक्टली ये 0.618 पे आ चुकी है। यहाँ यहाँ पर देख सकते हो कि छोटा सा रिजेक्शन आपको WEEKLY टाइम फ्रेम में यहाँ पर दिख रहा होगा या फिर WEEKLY टाइम फ्रेम में आपको कोई रिजेक्शन नहीं दिख रहा होगा। पर अगर हम यहाँ पर से थोड़ा सा डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आपको यहाँ पर से थोड़ा सा रिजेक्शन दिखेगा। थोड़ा सा और फोर आवर के टाइम फ्रेम में चलेंगे तो यहाँ पर डोजी कैंडल दिखेगी। डोजी कैंडल भी एक रिजेक्शन का साइन है। और अगर हम यहाँ पर से वन आवर के टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आपको क्लियरली दिख रहा होगा कि प्राइस इसके ऊपर सस्टेन नहीं कर पा रही है, यहाँ पर ऊपर विक्स बन रही है। और अगर हम यहाँ पर से फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे देन प्राइस यहाँ पर डबल टॉप पैटर्न बना रही है। और इसी के बारे में बात कर रहा था कि यही एक 0.618 का लेवल है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये लेवल यहाँ पर बहुत ही अच्छे रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। ये आपके साथ मैं लेवल भी शेयर कर देता हूँ। अब यहाँ पर से मार्केट किस तरीके से मूव करेगा पूरा डिपेंड करता है कि मार्केट मंडे को कहाँ पर ओपन होता है। अगर प्राइस इस लेवल के ऊपर ओपनिंग कर देगी, गैप अप ओपनिंग कर देगी, जिस तरीके का गैप अप ओपनिंग आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर बना था, यहाँ पर भी 0.5 का ये लेवल था, प्राइस ने इसको टच नहीं किया था, पर नेक्स्ट दिन मार्केट इतना बड़ा गैप अप ओपन हुआ और यहाँ पर से एक बुलिश रैली दिखी। सिमिलरली अगर प्राइस इसके ऊपर ओपन होता है, वन आवर के लिए यहाँ पर होल्ड कर लेता है, तो कोई भी पुल बैक देखकर यहाँ पर से हम बाइंग के ट्रेड्स ले सकते हैं। फिर हम यहाँ पर मान सकते हैं कि break away gap up opening की वजह से ये रेजिस्टेंस ब्रेक हो गया, ठीक है। पर अगर प्राइस रेंज में खुलता है, गैप डाउन खुलता है और यहाँ पर इस वाले लेवल को ब्रेक डाउन कर देता है, तो ये नीचे के साइड में जो बड़ा गैप है वो फिल करने के लिए प्राइस बहुत इजीली आ सकता है, एक बहुत ही अच्छी प्रॉफिट बुकिंग दिख सकती है। और ये प्रॉफिट बुकिंग के लेवल पे भी आ चुका है। ये हमारा 0.618 का लेवल है और ये हमने WEEKLY टाइम फ्रेम में ड्रॉ करके रखा है, ना कि हमने डेली में किया है, ना कि हमने फोर आवर में किया है। ये बहुत ही बड़े टाइम फ्रेम का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है और 15 मिनट का टाइम फ्रेम भी यहाँ पर बहुत ही अच्छे से रिस्पेक्ट कर रहा है इस वाले लेवल को। आपको ये चार्ट देखकर ही यहाँ पर से पता चल गया होगा, ठीक है ना। तो अर्ली ट्रेडर्स यहाँ पर भी एंट्री ले सकते हैं अगर प्राइस इसको ब्रेक करेगा। पर यहाँ पर बहुत ही कंफर्मेशन की एंट्री कब होगी, जब यहाँ पर आज की मतलब प्रीवियस डे का यहाँ पर लो ब्रेक करेगा प्राइस, तब यहाँ पर से डाउन साइड में ट्रेड लिए जा सकते हैं। और लॉन्ग कब लेंगे, जब प्राइस यहाँ पर से इस वाले लेवल को ब्रेकआउट करेगा, ठीक है। तो निफ्टी का रेजिस्टेंस यहाँ पर से मैंने आपको बता दिया। अभी यहाँ पर से थोड़ा सा बैंक निफ्टी के चार्ट के ऊपर चलते हैं। बैंक निफ्टी भी अपने इंपॉर्टेंट लेवल पे आ चुका है। WEEKLY टाइम फ्रेम में चलेंगे और यहाँ पर भी सेम प्रोसीजर फॉलो करेंगे। हम यहाँ पर भी सबसे पहले इलाइट वेव ड्रॉ करके दिखाता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये हो गई हमारी फर्स्ट वेव, उसके बाद में ये हो गई हमारी सेकेंड वेव, उसके बाद में ये हो गई हमारी थर्ड वेव, ये हमारी फोर्थ वेव और ये हमारी यहाँ पर फिफ्थ वेव, ठीक है। तो फिफ्थ वेव के बाद में तीन वेव का करेक्शन होता है। अगर आपको इलाइट वेव के बारे में कुछ भी पता नहीं होगा, अगर आप चाहते हो कि मैं इसके ऊपर वीडियो बनाऊं तो इस वीडियो पे 500 लाइक्स कीजिए और कमेंट्स कीजिए कि इलाइट वेव पे वीडियो बनाई तो ये जरूर मैं यहाँ पर ज्यादा कमेंट्स हो गए तो ये वीडियो बनाने का ट्राई करूंगा, ठीक है। तो फिफ्थ वेव के बाद में हमें यहाँ पर three wave correction, A wave, उसके बाद में बी वेव, उसके बाद में सी वेव। अभी ये सी वेव का बॉटम हमने किस तरीके से कैच किया था, इसके ऊपर भी वीडियो में मैंने बनाया था। तो हमें सिंपल क्या करना है, प्रीवियस जो इंपल्स मूव है उसको बॉटम से लेके टॉप तक फिबोनाची लगाना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो, अभी ये जो मार्किंग्स हमने की थी इसको हटा देता हूँ ताकि चार्ट क्लियर रहे। तो सबसे पहले जब प्राइस 0.618 पे पहुंच चुकी थी तब भी हमने यहाँ पर एक इंपल्स मूव देखा था। आप क्लियरली देख सकते हो कि यहाँ पर एक इंपल्स मूव देखा था। और अभी प्राइस कहां पर आ रही थी, 0.786। आप यहाँ पर देख सकते हो कि हमारा जो ये लेवल है 0.786 का प्राइस यहाँ पर आ रही थी और यहाँ पर से प्राइस ने सपोर्ट लिया था। और ये भी लेवल मैंने आपके साथ में शेयर किया था। प्लस मैंने बोला था कि फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लेना है और सिंपल सा हमें प्रीवियस जो स्विंग है हायर स्विंग उसे हमें लगा देना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि 1.272 और 0.786 यहाँ पर कोइंसाइड कर रहे थे, यहाँ पर एक जोन बना रहे थे। इस वाले जोन को हमने मार्क भी किया हुआ था और मैंने क्लियरली बोला था कि प्राइस यहाँ पर बहुत ही अच्छा सपोर्ट ले सकता है, ठीक है ना। तो आप प्राइस ने यहाँ पर बहुत ही अच्छा सपोर्ट लिया, यहाँ पर सी वेव का एंड हुआ और यहाँ पर से प्राइस ऊपर बढ़ रहा है। फिर प्राइस इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस पे कौन से है, तो अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो सिमिलर हम करने वाले हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अगर हम इस वाले स्विंग लो को अगर फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल यहाँ पर लगाएंगे तो प्राइस ने एक्यूरेटली कहां पर से गिरा था। और जब प्राइस यहाँ पर 0.618 पे पहुंच चुका था तभी भी मैंने वीडियो बनाया था और बोला था कि अगर प्राइस को यहाँ पर से रिजेक्शन मिलता है, ये कंसोलिडेशन अगर डाउन साइड में ब्रेक होता है तो बहुत ही अच्छा फॉल दिखेगा, क्योंकि फिफ्थ वेव के बाद में थ्री वेव करेक्शन होता है, ठीक है ना। और अगर ये सी वेव है तो यहाँ पर से हम गारंटी के साथ नहीं कह सकते कि प्राइस यहाँ पर से नीचे गिरेगा। तो इस वाले बेसिस पे हमें सिर्फ प्राइस को लेवल्स पे आने के बाद में ऑब्जर्व करना है और किस तरीके का मोमेंटम हमें दिखता है, क्या वो बियरिश मोमेंटम है, क्या वो बुलिश मोमेंटम है, क्या प्राइस यहाँ पर से रिजेक्शन ले रही है, वो सब देखना पड़ेगा। अभी हम यहाँ पर सिंपल सा देख सकते हो कि इस वाले लेवल को मैंने फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लगा दिया है और यहाँ पर हम क्या करने वाले 0.618 पे प्राइस पहुंच चुकी है। तो आप यहाँ पर सिंपल सा देख सकते हो कि निफ्टी में भी 0.618 पे पहुंच चुकी है और बैंक निफ्टी में भी 0.618 पे पहुंच चुकी है। और मैंने आपको यहाँ पर से क्लियरली बोला है कि अगर प्राइस इसके ऊपर खुलती है और वन आवर के लिए होल्ड कर पाती है तो श्योरली हमें यहाँ पर से बुलिश ही मोमेंटम देखने मिलेगा और उसी डायरेक्शन में हमें यहाँ पर ट्राई करना है ट्रेड करने के लिए। तो फिलहाल आप यहाँ पर देख सकते हो कि 0.618 पे प्राइस पहुंच चुकी है और थोड़ा सा अगर हम डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर एक इन्वर्टेड हैमर कैंडल बनी थी। और अगर हम यहाँ पर से फोर आवर के टाइम फ्रेम में भी यहाँ पर से रिजेक्शन बन रहा है, पर एक पॉइंट मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि जब प्राइस 0.5 पे आ चुकी थी तब भी यहाँ पर दो इन्वर्टेड हैमर कैंडल्स बने थे, पर प्राइस बहुत ही अच्छा बुलिश मोमेंटम के साथ में ऊपर बढ़ रही थी।
और इसी की वजह से प्राइस ने गैप अप ओपनिंग बनाकर, break away gap up opening बनाकर इस वाले रेजिस्टेंस को ब्रेक कर दिया। सिमिलर सिनेरियो कल भी यहाँ पर हो सकता है और इसी के बारे में बात कर रहा हूँ कि ऐसा नहीं कि मैं यहाँ पर वीडियो बना रहा हूँ इसका मतलब यहाँ पर से प्राइस नीचे ही आएगा। गैप अप ओपनिंग होकर यहाँ पर से ये ऊपर भी जा सकता है, पर अगर ये रेंज में खुलेगा और इस वाले दिन का लो यहाँ पर ब्रेक करेगा then surely ये गैप यहाँ पर फिल करेगा। ये मैं यहाँ पर से इस वीडियो से आपको बताना चाहता हूँ, ठीक है। अभी अगर हम यहाँ पर से थोड़ा सा 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो प्राइस यहाँ पर कौन सा स्ट्रक्चर बना रही है, तो आप क्लियरली देख सकते हो कि प्राइस यहाँ पर काइंड ऑफ यहाँ पर भी डबल टॉप पैटर्न बना रही है। प्राइस को यहाँ पर से भी रिजेक्शन मिल रहा है। अगर प्राइस इस वाले दिन का लो ब्रेक कर देगा तो श्योरली हमें बहुत ही अच्छा गैप फिलिंग यहाँ पर देखने को मिल सकती है, निफ्टी में भी और बैंक निफ्टी में भी। पर अगर ब्रेक कर देगा तो ऊपर निकल जाएगा। और ये सारे लेवल जो कि निफ्टी का लेवल मैंने आपके साथ में शेयर किया हुआ था, ये वाला, ये दोनों भी लेवल्स यहाँ पर मैंने टेलीग्राम पे जब मार्केट चालू था तभी आपके साथ में शेयर किए थे। आप यहाँ पर देख सकते हो कि निफ्टी का चार्ट देख सकते हो, ये जो रेड डॉटेड लाइन है ये 17,327 का ये लेवल, ये लेवल मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे आपके साथ में शेयर किया हुआ था, ठीक है ना। तो इसी तरीके से यहाँ पर प्राइस बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल पे पहुंच चुका है। अभी सिर्फ हमें यहाँ पर देखना है कि क्या यहाँ पर से break away gap up opening देखने को मिलता है या फिर प्राइस यहाँ पर गैप को फिल करता है, ठीक है ना। तो ये है मेरी निफ्टी और बैंक निफ्टी की analysis. होप कि आपको यहाँ पर से ये वीडियो पसंद आ गया होगा, analysis समझ में आ गई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ trading कम्युनिटी के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.